गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे Non Invasive Ventilation के बारे में। ये एक लेंदी टॉपिक है, इसलिए इसको मैं टू या थ्री टॉपिक्स में कवर करूँगा। इस टॉपिक में आज मैं बताने वाला हूँ principles of NIV, basic settings और इसका प्रैक्टिकल यूज़, कि इसको कैसे लगाते हैं और कैसे हटाते हैं। ये इसको नॉन इन्वेसिव कहते क्यों हैं? क्योंकि जैसे आपने सुना होगा कि Mechanical ventilation, तो वेंटिलेटर देने के लिए एक endotracheal tube पड़ती है या tracheostomy tube होती है। तो नॉन इन्वेसिव इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें endotracheal tube या tracheostomy किए बिना इसको मास्क द्वारा इससे वेंटिलेशन दे सकते हैं, इसलिए इसको Non Invasive Ventilation कहते हैं। अब चलिए बेसिक की तरफ। रेस्पिरेटरी सिस्टम का फंक्शन क्या होता है? जैसा आप जानते हैं इसके दो फंक्शन होते हैं। एक होता है ऑक्सीजन इन्वायरमेंट से ब्लड तक पहुंचाना और दूसरा होता है जो ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड है इसको बाहर निकालना। तो ये दो मेजर फंक्शन होते हैं। अगर इनमें से एक भी फंक्शन डिसफंक्शन होता है तो उसको हम बोलते हैं रेस्पिरेटरी फेलियर। तो रेस्पिरेटरी फेलियर क्या होता है कि लंग्स ऑक्सीजन लेने में या सी ओ टू वॉश आउट कराने में फेल हो जाता है, तो इसको हम रेस्पिरेटरी फेलियर कहते हैं। रेस्पिरेटरी फेलियर दो टाइप का होता है, एक हाइपोक्सीमिक जिसमें कि ऑक्सीजन लेने में दिक्कत है, एक होता है हाइपरकैपनिक जिसको हम टाइप टू फेलियर भी कहते हैं। इसमें पंप फेलियर हो जाता है। पंप का मतलब होता है कि हमारा लंग्स और चेस्ट वॉल एक पंप की तरह यूज़ होती है। जैसे आपने बचपन में देखा होगा साइकिल में हवा भरने की पंप आती थी, तो अगर ये पंप फेल हो जाए इसका मतलब ये हवा बाहर नहीं फेंकेगा, तो इसलिए इसमें टाइप टू फेलियर होता है जिसमें कि कार्बन डाइऑक्साइड रिटेन हो जाती है। हाइपोक्सिया भी होगा और हाइपरकैपनिया भी होगा। ये टाइप वन फेलियर और लंग फेलियर होता क्या है? इसमें लंग्स ऑक्सीजन इन्वायरमेंट से ब्लड तक पूरा नहीं पहुंचा पाते हैं। तो देखिए प्रॉब्लम कहाँ कहाँ हो सकती है कि अगर इन्वायरमेंट में ही ऑक्सीजन कम हो, जैसे कि हाई एल्टीट्यूड या फायर कंबस्चन, यहाँ पे कि सी ओ टू ज़्यादा है और ऑक्सीजन कम रह गया है। दूसरा ये है कि एयर तो अंदर आ रही है लेकिन ब्लड तक नहीं पहुँच रही है। इसमें दो रीज़न हो सकते हैं कि एल्वियोलाई तक गैस पहुंची लेकिन एल्वियोलाई में क्या है कि निमोनिया बैठा हुआ है, कंसोलिडेशन बैठा हुआ है। इससे क्या है कि जो एयर अंदर आई, जो ऑक्सीजन अंदर आई, वो ब्लड तक नहीं पहुंचेगी। इसको बोलते हैं शंटिंग। शंटिंग क्या होता है, जो वीनस ब्लड आ रहा था पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू, वो बिना ऑक्सीजन लिए पल्मोनरी वेन में चला जाएगा, ये शंटिंग होती है। तीसरी कंडीशन क्या हो सकती है जैसे एयर अंदर आ गई, एल्वियोलाई में ऑक्सीजन आ गई, लेकिन ब्लड वेसल्स नहीं है वहाँ पे, मे बी इम्बोलिज्म हो गया है, ब्लड वेसल ब्लॉक हो गई है। तो इसमें क्या होगा कि ब्लड वेसल ही नहीं है तो ऑक्सीजन जाएगी कहाँ, बेकार है। तो उस बेकार ऑक्सीजन को बोलते हैं डेड स्पेस वेंटिलेशन। मतलब ऑक्सीजन है लेकिन किसी काम की नहीं है क्योंकि ब्लड में जा नहीं रही है वो। तो ये हो गया dead space ventilation. Fourth condition क्या है कि ऑक्सीजन भी है, इन्वायरमेंट में भी है, अंदर आ भी गई, एल्वियोलाई तक आ गई, लेकिन जो एल्वियोलो कैपिलरी मेम्ब्रेन है वो थिक हो गई, जैसे कि इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़ में। तो जो डिफ्यूज़न है वो कम हो जाएगा, एल्वियोलाई से ऑक्सीजन ब्लड तक पहुंचने में दिक्कत होगी, तो ये होता है डिफ्यूजन डिफेक्ट। अनदर कंडीशन क्या है कि पेशेंट को एल्वियोलर हाइपोवेंटिलेशन हो रहा है, मतलब जो पंप था वही काम नहीं कर रहा है, चाहे वो सीएनएस कॉज की वजह से हो, ड्रग ओवरडोज की वजह से हो, या चेस्ट वॉल डिफॉर्मिटी हो, जिससे जो हमारे जो लंग्स हैं वो इंस्पायर और एक्सपैंड नहीं कर रहे हैं सही से, तो इसको बोलते हैं हाइपोवेंटिलेशन। तो इसमें भी ऑक्सीजन कम पहुंचेगी ब्लड के पास में। तो ये हो गए टाइप वन रेस्पिरेटरी के फेलियर के कॉज। अब देखते हैं type two respiratory failure. Type two respiratory failure में क्या होता है, पंप फेलियर होता है। पंप किस चीज़ का बना होता है? पंप बना होता है लंग्स का एंड सराउंडिंग रिब केज का। और इसको गवर्न कौन करता है, इसको कंट्रोल कौन करता है? ब्रेन। अगर लंग्स डिफ्लेट और इन्फ्लेट नहीं करेंगे तो इसमें क्या होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड अंदर से बाहर नहीं जा पाएगी। तो ये कब कब हो सकता है? जब ब्रेन में सिग्नल वीक हो जाए, जैसे ड्रग ओवरडोज हो गई या कोई भी कॉज जो कि सेंट्रल ड्राइव कम कर दे, इससे क्या है कि लंग इन्फ्लेट और डिफ्लेट नहीं होंगे। दूसरा रीज़न क्या है कि ऐसी कोई बीमारी हो जाए जिससे कि डायाफ्राम का कॉन्ट्रैक्शन या चेस्ट वॉल पे जो मसल्स हैं उनका कॉन्ट्रैक्शन कम हो जाए, जैसे न्यूरोमायोपैथी है, मायोपैथी है, गुलिन-बार सिंड्रोम है। तो ये सब डिजीज़ क्या करती हैं कि ये मसल वीकनेस कर देती हैं, जिससे क्या है कि जो लंग्स है उसको इन्फ्लेट करने में दिक्कत आती है। अनदर कंडीशन क्या है कि न्यूरोलॉजिकली भी ठीक है, मसल्स और ये भी ठीक है, लेकिन मसल वीक हो गई, फटीग हो गई, थक गई। ये फटीग कब होती है? तब इन्वायरमेंट में ऑक्सीजन कम होती है और लंग्स को ताकत लगानी पड़ती है ऑक्सीजन लेने के लिए। जैसे पेशेंट से फॉर एग्जांपल सीओपीडी का है, उसको अगर एडिक्वेट ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो इसमें क्या है कि जो लंग्स की मसल हैं जो वो फोर्स करेंगी लंग्स को कि आप जल्दी जल्दी सांस लीजिए ताकि ऑक्सीजन ले सकें और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ सकें।
तो ये मसल्स बार बार काम करेंगी, जल्दी जल्दी काम करेंगी, तो मसल फटीग हो जाती हैं, थक जाती हैं। जब कोई थक जाएगा तो क्या करेगा, काम करना बंद कर देगा। तो ये भी एक वेंटिलेशन फेलियर होता है इसमें ये। तो मोटा मोटा देखा जाए तो पंप का काम क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालना। तो इसमें दो चीज़ें होती हैं, एक टाइडल वॉल्यूम होता है कि कितना सांस अंदर ले रहे हैं, कितना बाहर छोड़ रहे हैं। दूसरा होता है रेस्पिरेटरी रेट कि कितनी बार सांस छोड़ रहे हैं एक मिनट के अंदर। तो tidal volume into respiratory rate is alveolar ventilation. तो एल्वियोलर वेंटिलेशन ही डिसाइड करता है कि कार्बन डाइऑक्साइड बाहर कितनी जानी है। अगर एल्वियोलर वेंटिलेशन कम हो गया है तो सी ओ टू वॉश आउट नहीं हो पाएगी। अगर एल्वियोलर वेंटिलेशन ज़्यादा हो गया है तो ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड बाहर चली जाएगी और हाइपोकैपनिया हो जाएगा। तो अगर इस physiology को मैं समराइज़ करूं तो type one failure, lung failure, इसमें आप ऑक्सीजन दीजिए, पेशेंट इम्प्रूव हो जाएगा। Type two failure, pump failure, carbon dioxide बाहर नहीं जा पाएगी, इसमें आपको सपोर्ट करना पड़ेगा मसल्स का ताकि टाइडल वॉल्यूम बढ़ा सकें। तो इस पेशेंट को हमें Mechanical ventilation देना पड़ेगा, चाहे वो इन्वेसिव दें चाहे वो नॉन इन्वेसिव दें। चलिए अब चलते हैं Non Invasive ventilation. ये दो टाइप का होता है, एक पोर्टल होता है जो कि हम घर में भी लगा सकते हैं, और एक होता है ICU वेंटिलेटर। जो ICU वेंटिलेटर होता है उसमें भी एक नॉन इन्वेसिव का एक मोड होता है जिससे कि हम नॉन इन्वेसिव प्रेशर दे सकते हैं। NIV के इंडिकेशंस क्या हैं? एक्यूट रेस्पिरेटरी फेलियर, जैसे एक्यूट एग्जाजर्बेशन ऑफ सीओपीडी। दूसरा है वीनिंग फेलियर इन सीओपीडी। अगर वीनिंग डिफ़िकल्टी होती है तो आप उसमें एक्सट्यूबेट करके NIV लगा सकते हैं। अदर कॉजेज़ क्या क्या हैं? Asthma, extubation failure in COPD, cystic fibrosis, obesity या obesity hypoventilation syndrome and upper airway obstruction. Acute hypercapnic respiratory failure के कॉज हैं जिसमें कि हम NIV ट्राई कर सकते हैं, पर ध्यान ये रखना है कि पेशेंट अगर वर्सन होता है या रेस्पिरेटरी रेट बढ़ती है तो हमें वेट नहीं कर रहा है, तुरंत पेशेंट को इंट्यूबेट करके इन्वेसिव Mechanical ventilation लगाना है। अब देखते हैं हाइपोक्सीमिक रेस्पिरेटरी फेलियर, मतलब टाइप वन रेस्पिरेटरी फेलियर। जैसे मैंने बताया था इसमें मेन तो ऑक्सीजन का रोल होता है, लेकिन अगर type one respiratory failure hypoventilation की वजह से हो रहा है तब इसमें NIV लगा सकते हैं, जैसे कि कार्डियोजेनिक पल्मोनरी एडिमा, इसमें एल्वियोलाई में फ्लूइड बढ़ जाता है, इसमें NIV के थ्रू जो फ्लूइड होता है वो शिफ्ट हो जाता है एल्वियोलाई से ब्लड वेसल्स में, इसका पल्मोनरी एडिमा कम हो जाता है और पेशेंट इंप्रूव कर जाता है।
दूसरा है respiratory failure in immunocompromised patient, जैसे पीसीपी निमोनिया, इसमें हम NIV दे सकते हैं। फिर अदर कॉजेज़ हैं, पोस्ट ऑपरेटिव पेशेंट है, ARDS माइल्ड या इन बिगिनिंग में दे सकते हैं, pneumonia, trauma, burn, restrictive lung disease, do not intubate. Patient को इन्वेसिव की ज़रूरत है लेकिन पेशेंट कंसेंट नहीं दे रहे हैं, वो नहीं चाहते कि पेशेंट को Mechanical ventilation पे दिया जाए, ऐसे पेशेंट्स को NIV ट्रायल दे सकते हैं। तो वेंटिलेटर करता क्या है कि ऑक्सीजन इम्प्रूव करता है बाई PEEP और EPAP, that is expiratory positive airway pressure and FiO2। CO2 कैसे वॉश आउट कराता है? Ventilation बढ़ा के by IPAP, inspiratory positive airway pressure. ये क्या होते हैं ये मैं आगे वाली स्लाइड्स में डिस्कस करूंगा। बेस्ड ऑन रिक्वायरमेंट ये दो टाइप का होता है, एक CPAP एक BiPAP। CPAP का मतलब ये है कि inspiratory phase and expiratory phase में सेम प्रेशर दें, एंड BiPAP का ये है कि एक्सपिरेटरी फेज़ में प्रेशर कम होगा, इंस्पिरेटरी फेज़ में प्रेशर ज़्यादा होगा। तो प्रेशर डिफरेंट होता है एक्सपिरेटरी एंड इंस्पिरेटरी। ये होता है BiPAP मोड। प्राइमरी settings क्या होती हैं? सेटिंग करने से पहले आपको समझना होगा कि इसमें हम एयरवे में प्रेशर देते हैं और ये प्रेशर वॉल्यूम जनरेट करता है अंदर जाके। प्राइमरी settings EPAP होता है इसमें, expiratory positive airway pressure, IPAP होता है and FiO2। EPAP, EPAP होता है जिसको कि हम PEEP भी बोल सकते हैं, जो ICU वेंटिलेटर होते हैं उसमें ये PEEP बोलते हैं उसको, पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। तो इसमें हम एक्सपिरेटरी फेज़ में प्रेशर लगाते हैं। ये काम कैसे करता है ये, जैसे आपने कभी बलून देखा हो तो बलून जब पूरा डिफ्लेट हो रखा होता है उसको फुलाने के लिए बिगिनिंग में ज़्यादा प्रेशर चाहिए, और एक बार थोड़ा सा फूल गया फिर उसको फर्दर फुलाने के लिए कम प्रेशर चाहिए, क्योंकि शुरुआत में बलून चिपका हुआ होता है, उसको सेपरेट करने के लिए प्रेशर चाहिए। तो जो हमारा लंग्स होता है एक बलून की तरह होता है, वो इन्फ्लेट करता है, डिफ्लेट करता है, इन्फ्लेट करता है, डिफ्लेट करता है। तो एंड एक्सपिरेटरी फेज़ में क्या होता है कि एल्वियोलाई चिपक जाते हैं जब एक्सपिरेटरी ख़त्म हो जाता है। फिर क्या होगा, इंस्पिरेटरी स्टार्ट होगा, तो जो इनिशियल प्रेशर होता है वो क्या करता है, एल्वियोलाई को फुलाने में प्रेशर लगाता है। अगर हम कुछ ऐसा करें कि ये लंग्स कोलैप्स हो ही ना, तो क्या होगा, जैसे इन्फ्लेट था, डिफ्लेट हुआ, इसको हमने डिफ्लेट नहीं होने दिया, कंप्लीट चिपकने नहीं दिया, तो इसमें क्या है, कम प्रेशर लगाना पड़ेगा। तो डिफ्लेट इन्फ्लेट, कम प्रेशर लगाना पड़ेगा। तो इसको बोलते हैं हम PEEP। PEEP का मतलब ये है कि एक्सपायरेटरी फेज़ में ही प्रेशर लगा दें ताकि इन्फ्लेट करने में प्रेशर हमारा वेस्ट ना हो, तो इसको बोलते हैं EPAP। इसका दूसरा फंक्शन क्या है कि जब EPAP लगा देते हैं, एल्वियोलाई कोलैप्स नहीं होता है, तो इससे क्या होता है कि एक्सपिरेटरी फेज़ में भी गैस एक्सचेंज होता है इसमें। तीसरा बेनिफिट क्या है कि इंक्रीज एफआरसी। एफआरसी क्या होता है? The amount of air remaining in lungs after complete expiration. तो नॉर्मल टाइडल ब्रीदिंग के पास में जो वॉल्यूम बचता है लंग्स के अंदर होता है एफआरसी। तो एफआरसी जितना ज़्यादा होगा उतना ही गैस एक्सचेंज अच्छा होगा। तो हमने अगर EPAP लगा दिया, इसका मतलब कि एक्सपिरेटरी फेज़ में भी एल्वियोलाई खुले हुए हैं, तो इससे एफआरसी बढ़ जाएगा और गैस एक्सचेंज अच्छा होगा। अगर गैस एक्सचेंज अच्छा होगा, जो लंग्स हमारे हार्ड वर्क कर रहे थे, जिसकी वजह से क्या है कि रेस्पिरेटरी रेट बढ़ गया था, वो अब कंट्रोल में हो जाएगा, वर्क ऑफ ब्रीदिंग कम हो जाएगा, मसल टायर्डनेस कम हो जाएगी। तो ये EPAP के फ़ायदे हैं। दूसरा फ़ायदा क्या है? ऑटो PEEP कम करना। अब ऑटो PEEP होता क्या है? स्पेशली पेशेंट जैसे कि सीओपीडी में, ब्रोंकियल आस्थमा में, वहाँ पे क्या है कि ब्रोंकोस्पाज्म होता है, एयरवे होते हैं वो नैरो हो जाते हैं, स्पेशली इन एक्सपिरेटरी फेज़ में। इनहेलेशन में कोई दिक्कत नहीं है, जब पेशेंट एक्सपायर करता है तो एक्सपायर करते करते लास्ट में क्या है कि एयरवे कोलैप्स हो जाते हैं। तो इससे क्या होगा कि एल्वियोलाई से सारी एयर बाहर नहीं जा पाती है, इससे क्या एयर ट्रैप हो जाती है एल्वियोलाई के अंदर। तो जैसे कि आप नीचे वाले ग्राफ में देख सकते हैं कि ईच ब्रेथ के बाद थोड़ी थोड़ी एयर एल्वियोलाई में बढ़ती जा रही है। तो इससे क्या होगा कि एयर ट्रैप होगी और वेंटिलेशन अच्छे से नहीं होगा। तो PEEP लगा के हम क्या करते हैं, जो एयरवे था उसको हमने डायलेट कर दिया, क्योंकि जो ऑटो PEEP होता है वो एल्वियोलाई में होता है बिकॉज ऑफ ब्रोंकियल ऑब्स्ट्रक्शन। जो PEEP दिया है वो हमने एयरवे में ही दे दिया, एयरवे जो इतना था वो उसको इतना कर दिया। तो इससे क्या है कि एल्वियोलाई से रास्ता खुल गया बाहर जाने का, तो एल्वियोलाई में गैस जो थी ऑटो PEEP में वो इससे बाहर चली जाएगी। तो PEEP लगाने से ऑटो PEEP कम हो जाता है। तो बाय डिफ़ॉल्ट PEEP हम 4 टू 6 सेंटीमीटर वाटर का यूज़ करते हैं, उसके बाद बढ़ाते हैं या घटाते हैं, depends on patient condition. CPAP में जो PEEP होता है या EPAP होता है वो कंटिन्यूअस एक्सपिरेटरी और इंस्पिरेटरी फेज में दोनों में लगाया जाता है।
IPAP मतलब inspiratory positive airway pressure. Inspiratory phase में एयरवे पर प्रेशर लगाना है, ये हो गया IPAP. ये प्रेशर क्या करेगा, अंदर टाइडल वॉल्यूम जनरेट करेगा। टाइडल वॉल्यूम कितना जनरेट होगा ये डिपेंड करेगा लंग कॉम्प्लांस पे। कॉम्प्लांस, रेजिस्टेंस, ये physiology के बारे में मैं पहले video बना चुका हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ पिछला video देखें जिससे कि आपको ये अच्छे से समझ में आए। इसे आपको पता होगा जो नॉर्मल टाइडल रेस्पिरेशन होता है वो बेसलाइन पे स्टार्ट होता है, मतलब एफ आर सी पे चलता है वो। हमने EPAP लगाया, एफ आर सी बढ़ा दिया, मतलब एक लेवल बढ़ा दिया। इसके ऊपर जो रेस्पिरेशन होगा वो होगा IPAP. तो IPAP कितना देना है ये डिपेंड करेगा कि हमें कितना टाइडल वॉल्यूम चाहिए। फॉर एग्जांपल, जैसे आपने एट सेंटीमीटर वाटर का प्रेशर दिया तो टाइडल वॉल्यूम हमारा फोर हंड्रेड पहुंच गया, लेकिन टारगेट टाइडल वॉल्यूम फाइव हंड्रेड है तो प्रेशर और बढ़ाएंगे, एट से नाइन करेंगे, टेन करेंगे, इलेवन करेंगे, ट्वेल्व करेंगे। जब तक बढ़ाएंगे तब तक कि हमारा डिज़ायर्ड टाइडल वॉल्यूम बढ़ ना जाए या उस लेवल को रीच ना कर जाए, तब तक हम लोग आई प्रेशर बढ़ाते हैं। टाइडल वॉल्यूम बढ़ाने से क्या होगा कि मिनट Ventilation बढ़ेगा, और जब मिनट Ventilation बढ़ेगा तो ऑक्सीजनेशन इम्प्रूव होगा और कार्बन डाइऑक्साइड भी बाहर निकल जाएगी, जिससे कि टाइप टू रेस्पिरेटरी फेलियर में हमें हेल्प मिलेगी। और टाइडल वॉल्यूम बढ़ने से वर्क ऑफ ब्रीदिंग कम होगा, जिससे कि रेस्पिरेटरी रेट कम होगी और वर्क ऑफ ब्रीदिंग कम होगा, मसल टायर्ड कम होगी और रेस्पिरेटरी फेलियर होने के चांस कम रहेंगे। तो नॉर्मल बेसलाइन क्या हो गया, EPAP. EPAP से ऊपर प्रेशर जाना है, तो प्रेशर कितना ऊपर तक जाएगा, जब तक कि IPAP पहुंच ना जाए। और EPAP और IPAP का डिफरेंस होगा, उस पर Ventilation होगा, उस पर टाइडल वॉल्यूम होगा। तो इसको बोलते हैं हम प्रेशर सपोर्ट। तो difference between IPAP and EPAP is pressure support. ये सेटिंग जब ICU वेंटिलेटर में करते हैं तो उसमें PEEP होता है और प्रेशर सपोर्ट होता है। तो प्रेशर सपोर्ट क्या हो गया, IPAP में से EPAP माइनस कर दो तो प्रेशर सपोर्ट होता है। और तीसरा एफ आई ओ टू होता है, depends on how much oxygen patient needs. तो इस कंसेप्ट को अगर समराइज़ करें, नॉर्मल हेल्दी पर्सन्स में पेशेंट एफ आर सी पे टाइडल वॉल्यूम ब्रीथ करता है। अगर EPAP बढ़ा दें तो एफ आर सी बढ़ जाएगा, फिर पेशेंट उस पर ब्रीथ करेगा नॉर्मली।
अगर IPAP दे दें उसमें, मतलब प्रेशर सपोर्ट और दे दें, तो पेशेंट एफआरसी के ऊपर, जो नया एफआरसी है जो EPAP से बना है, उसके ऊपर पेशेंट ब्रीथ करेगा। तो इसमें आप देख सकते हैं थर्ड वाले डायग्राम में जो ब्लू कलर का है वो पेशेंट का अपना एफर्ट है, अपना प्रेशर है, और जो रेड कलर है वो प्रेशर है जो कि वेंटिलेटर ने एक्स्ट्रा दिया है to reach target tidal volume. Basic modes of ventilation mainly three types के मोड होते हैं। स्पॉन्टेनियस, जिसमें कि पेशेंट्स को ट्रिगर करना है, पेशेंट अगर ट्रिगर कर लेगा मशीन सेंस कर लेगी और उसको ब्रेथ दे देगी। ट्रिगर क्या होता है मैं अगली वाली स्लाइड में बताऊंगा। दूसरा मोड होता है स्पॉन्टेनियस टाइम्ड मोड। स्पॉन्टेनियस मतलब पेशेंट ट्रिगर करेगा, मशीन सांस दे देगी। अगर पेशेंट ट्रिगर नहीं करता है तब मशीन अपने आप से सांस देगी उसको। तो उसमें हमें एक टाइम सेट करना है, उसमें एक रेट सेट करनी है, जैसे 15 की रेट हम चाहते हैं कि एक मिनट में 15 बार पेशेंट सांस ले। तो इसमें हम क्या करेंगे कि 15 सेट कर देंगे तो इसमें हर 4 सेकंड में NIV एक ब्रेथ दे देगा। तो ये होता है एसटी मोड, मतलब इसमें बैकअप रेट होता है इसमें। तीसरा होता है टाइम मोड, कि पेशेंट्स के एफर्ट से कोई लेना देना नहीं है, मशीन में जितना आप रेस्पिरेटरी रेट सेट करोगे उसी हिसाब से मशीन ब्रेथ देगी। ये अब कॉमनली यूज़ नहीं होता है। कुछ न्यूअर मोड्स होते हैं जैसे ए वेब्स, आई वेब्स, इसके बारे में हम एक अलग वीडियो बनाएंगे। अदर फ्यू टर्मिनोलॉजीज़ जो अक्सर यूज़ होती हैं। ट्रिगर, मशीन को पता कैसे लगेगा कि उसे कब सांस देनी है? इसमें पेशेंट ट्रिगर करता है, पेशेंट सांस मांगता है। कैसे? जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था, जब इंस्पिरेटरी फेज स्टार्ट होती है तो न्यूरोनल सिग्नल्स आता है मसल्स के पास में, मसल चेस्ट वॉल को बाहर पुल करती है, नेगेटिव प्रेशर जनरेट होता है, सांस अंदर आती है। तो ट्रिगर क्या हो गया? नेगेटिव प्रेशर जो पेशेंट जनरेट कर रहा है, तो ये ट्रिगर हो गया। तो ट्रिगर क्या क्या हो सकता है? प्रेशर होता है जो नेगेटिव प्रेशर पेशेंट जनरेट कर रहा है। नेगेटिव प्रेशर की वजह से एयर अंदर आती है, फ्लो जनरेट होता है, तो फ्लो ट्रिगर हो गया। तीसरा टाइम, कि आप रेस्पिरेटरी रेट सेट कर दीजिए, एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में मशीन सांस देना स्टार्ट कर देगी, तो ये ट्रिगर हो गया। लिमिट क्या होती है? पेशेंट्स को IPAP देना है तो IPAP जितना सेट कर देंगे उतना प्रेशर पहुंचने के बाद में NIV प्रेशर देना बंद कर देगा। तो एक लिमिट होती है कि इस लिमिट तक IPAP जाएगा। साइक्लिंग, साइकिलिंग क्या होती है कि पेशेंट्स का एफर्ट्स बंद हो जाए, मतलब एक्सपिरेटरी सिग्नल आ जाए कि भैया आप इंस्पिरेटरी से एक्सपिरेटरी फेज स्टार्ट करो, ये होती है साइकिलिंग। जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि जब एक्सपिरेटरी फेज स्टार्ट होना होती है तो ब्रेन से सिग्नल जो इंस्पिरेटरी आ रहा था वो बंद हो जाता है, जिससे क्या है कि डायफ्राम और इंटरकॉस्टल मसल रिलैक्स होती हैं, फ्लो कम हो जाता है। तो ये मशीन सेंस करती है कि फ्लो कम हो गया, इंस्पिरेटरी फ्लो रेट कम हो जाती है, मशीन सेंस कर लेती है और इंस्पिरेटरी फेज रोक कर एक्सपिरेटरी फेज स्टार्ट कर देती है। तो ये होती है cycling. I ratio, usually I ratio set नहीं करते हैं, लेकिन ICU वेंटिलेटर में हम लोग आई रेशियो सेट कर सकते हैं जब पेशेंट कॉन्शियस ना हो और ट्रिगर ना कर रहा हो। तो आई रेशियो क्या होता है? Inspiratory time to expiratory time. Normally inspiratory time छोटा होता है, एक्सपिरेटरी टाइम बड़ा होता है। से फॉर एग्जांपल अगर पेशेंट का रेस्पिरेटरी रेट 20 है, मतलब एवरी थ्री मिनट्स पेशेंट की एक ब्रीथ साइकिल स्टार्ट हो जाएगी। तो इस थ्री सेकेंड्स में वन सेकेंड इंस्पिरेटरी होता है, टू सेकेंड एक्सपिरेटरी होता है, तो ये रेशियो हो गया वन इस टू टू। जो पेशेंट सीओपीडी का है, यहाँ पे कि क्या है, एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, पेशेंट एक्सहेल नहीं कर पाता है, उस केस में हमें आई रेशियो बढ़ाना पड़ेगा ताकि एक्सपिरेटरी फेज को प्रोलॉन्ग कर सकें। आईएलडी है, यहाँ पे क्या है कि ऑक्सीजनेशन की प्रॉब्लम है, एक्सपिरेटरी रेट बड़ा नहीं होता है, उसमें हम क्या करते हैं, इंस्पायरेटरी टाइम बढ़ा देते हैं, एक्सपायरेटरी छोटा कर देते हैं। तो वन इस टू टू से one is to point one point five या वन इस टू वन रख सकते हैं। ए आर डी एस में यहाँ की हमें ऑक्सीजन की ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि इंस्पिरेटरी फेज़ में ही हम प्रेशर दे रहे हैं, टाइडल वॉल्यूम दे रहे हैं। ए आर डी एस में ज़्यादा टाइडल वॉल्यूम की ज़रूरत है, ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत है, तो उसमें हम लोग इंस्पिरेटरी और बड़ा कर सकते हैं, एक्सपिरेटरी छोटा कर सकते हैं। तो कभी कभार जो नॉर्मली वन टू टू होता है उसको हम टू टू वन भी कर सकते हैं, इसको बोलते हैं inverse ratio ventilation. Rise time, ये क्या होता है, किसी पेशेंट को IPAP देते हैं, मान लो किसी का प्रेशर हमने ट्वेल्व सेट कर रखा IPAP का, अगर at a time twelve pressure देंगे पेशेंट को अनकंफर्टेबल होता है, तो उसमें हम क्या करते हैं, EPAP से IPAP प्रेशर जाने में थोड़ा टाइम दे देते हैं, पॉइंट वन सेकेंड का, पॉइंट टू सेकेंड्स का, पॉइंट थ्री सेकेंड्स का या पॉइंट फाइव सेकेंड्स का, डिपेंड्स ऑन कि हमारा आई रेशियो कितना है। तो ये होता है राइज टाइम, मतलब EPAP से IPAP जाने में जो टाइम लगता है उसको बोलते हैं राइज टाइम। इसको बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं। रैंप, ये यूज़ होता है यूजली ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया में, जिसमें हम CPAP या BiPAP लगाते हैं। जैसे प्रेशर हमें देना है ट्वेल्व बाई सिक्स का, twelve I PAP six E PAP.
तो ये प्रेशर हम तुरंत ना स्टार्ट करके एक टाइम लिमिट सेट कर देते हैं, 5 मिनट्स, 10 मिनट्स, 15 मिनट्स, कि हमारा जीरो से प्रेशर 12 तक पहुंचने में अगर 5 मिनट टाइम लग रहा है तो उसको बोलते हैं रैंप। जो प्रेशर है वो धीरे धीरे बिल्ट होता चला जाएगा ओवर 5 मिनट्स, 10 मिनट्स और 15 मिनट्स। ये हम कैसे सेट करते हैं? जो पेशेंट का जो सोने का टाइम होता है, जैसे पेशेंट लेटने के और सोने के बीच में 15 मिनट लगते हैं उसको, तो रैंप हम 15 मिनट सेट कर देंगे ताकि जो प्रेशर है वो 0 से 15 15 मिनट में जाए और पेशेंट को अनकंफर्टेबल ना लगे। अब NIV की contraindication क्या है? पेशेंट को रेस्पिरेटरी अरेस्ट नहीं होना चाहिए, पेशेंट कॉन्शियस होना चाहिए, अनकॉन्शियस नहीं होना चाहिए, पेशेंट का हीमोडायनामिक स्टेबल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पेशेंट शॉक में है और आप BiPAP लगाए जा रहे हैं। अरिथमिया नहीं होने चाहिए, एक्सेस सीक्रीशंस नहीं होने चाहिए। अगर सीक्रीशंस होंगे तो सीक्रीशन ड्राई हो जाएंगे और एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है। पेशेंट का कफ रिफ्लेक्स अच्छा होना चाहिए ताकि वो सीक्रीशंस बाहर निकाल सके। कोई फेशियल एबनॉर्मेलिटी नहीं होनी चाहिए क्योंकि हम फेस पे मास्क बांधना है। अगर एबनॉर्मेलिटी होगी तो फेस पे मास्क बांधने से लीक ज़्यादा होगा। इसके एडवांटेज क्या है as compare to invasive mechanical ventilation के? ये चूँकि हम लोग endotracheal tube नहीं डाल रहे हैं तो ये एयरवे डिफेंस है वो प्रिजर्व रहता है। दूसरा ये है कि इंटरमिटेंट ventilation पॉसिबल है। पेशेंट को 2 घंटे, 4 घंटे, 6 घंटे हम रेस्ट भी दे सकते हैं बिना वेंटिलेटर के। Patient can eat, can drink, can talk. ये एक इजी होता है, इसको लगाना इजी है, इसको निकालना इजी है। ये पेशेंट के लिए कंफर्टेबल होता है। इसके लगाने से जो Invasive Mechanical Ventilation कॉम्प्लिकेशंस होते हैं जैसे वैप, हैप, लंग इंजरी, ये सब कम हो जाती हैं। और इसको होम बेस्ड में भी यूज़ किया जा सकता है, मतलब हॉस्पिटल के बाहर भी इसको हम यूज़ कर सकते हैं। अब इसको लगाते कैसे हैं? सबसे पहले इंटरफेस चूज़ करना है, मतलब मास्क चूज़ करना है। इंटरफेस हम अगली क्लास में बताएंगे कि कितने टाइप के होते हैं, किसके क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है। अगर हमने करेक्ट इंटरफेस चूज़ कर लिया हो, फिर हमें पेशेंट्स को बताना है कि हम करने क्या जा रहे हैं। पेशेंट से प्रॉपर कंसेंट भी लेना है, प्रोसीजर भी बताना है। फिर NIV में सेट करना है कि हमें कौन सा मोड लगाना है। मोस्ट कॉमन एच टी मोड ही लगाते हैं क्योंकि उसमें बैकअप रेट रहता है। मान लो अगर पेशेंट एपनिया में जाता है तो वेंटिलेटर अपना सांस दे देता है। NIV की लो सेटिंग्स स्टार्ट करते हैं, मिनिमम IPAP 8, और EPAP 4, इससे हम सेट करते हैं। तो ये मशीन में सेट कर दिया। उसके बाद जो मास्क है, जो इंटरफेस है, वो पेशेंट को लगाते हैं लेकिन बांधते नहीं हैं उसको। उसके बाद में हम EPAP या IPAP बढ़ाते हैं। EPAP कैसे बढ़ाते हैं? 1 सेंटीमीटर प्रेशर ऊपर बढ़ाते जाते हैं जब तक कि पेशेंट ट्रिगर ना करने लगे। यहाँ पर ट्रिगर करने लगता है, वहाँ पे हम EPAP सेट कर देते हैं। IPAP कब तक बढ़ाते हैं? जब तक कि हमारा डिज़ायर्ड टाइडल वॉल्यूम जनरेट ना हो रहा हो, या तब तक सेट करते हैं, तब तक बढ़ाते जाते हैं तब तक कि पेशेंट टॉलरेट कर रहा है। अगर टॉलरेट नहीं करता है तो हम उसको कम पे रखते हैं। एक बार हमने दोनों सेट कर दिए, फिर उसके हम स्ट्रिप्स बांधते हैं। उसको बांधने के बाद में हम लोग एफ आई ओ टू सेट करते हैं, पेशेंट का सैचुरेशन देखते हैं, उस हिसाब से एफ आई ओ टू बढ़ाते हैं या कम करते हैं। तो आज की क्लास के लिए इतना ही। अगली क्लास में हम डिस्कस करेंगे इंटरफेस के बारे में, न्यूअर modes ऑफ ventilation के बारे में एंड ट्रबल शूटिंग, कहाँ कहाँ दिक्कत आती है उसे कैसे सॉल्व करेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिए। अगर ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। ये आपको वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में। Thank you.